दोस्तों आज की इस video में बात करेंगे क्या TCS आपको ऑफर लेटर देने के बाद या ज्वाइनिंग लेटर देने के बाद आपको रिजेक्ट कर सकती है, क्या बाहर निकाल सकती है, तो उसी के बारे में आज बात करेंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ वो रिजेक्ट कर सकती है, बाहर निकाल सकती है। अब ये सिचुएशन पे डिपेंड करता है कि आपकी उस टाइम सिचुएशन क्या रही होगी। अभी मेरे पास एक रिसेंटली कमेंट आया था, मैं उसी के बेस पे ये वीडियो वीडियो बना रहा हूँ। अगर आपका ऐसा कोई कमेंट है, मुझे लगता है कि वीडियो बनाया जा सकता है, तो उसमें तो उसमें मैं हंड्रेड परसेंट वीडियो बनाऊंगा। तो मैं बता दूं दोस्त, उस कमेंट में मेंशन था कि अगर कम अगर TCS ने मुझे ऑफ़र लेटर रिलीज़ कर दिया है और मेरे अगर सिक्सटी परसेंट से कम मार्क हैं, क्योंकि वहाँ पे क्राइटेरिया होता है कि आपके टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन में सिक्सटी परसेंट प्लस मार्क होना चाहिए या सिक्सटी परसेंट होना चाहिए, ऐसा क्राइटेरिया होता है कई प्रोफाइल्स में। हालांकि ऑल TCS के लिए ना मैं बात नहीं कर रहा हूँ कि प्रोफाइल्स वाइज डिवाइड होता है। तो कई प्रोफाइल्स में मतलब ninety eight ninety nine percent cases में TCS को सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए होता है आपके टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन में। तो होता है क्या दोस्तों, अगर आपने इंटरव्यू क्रैक कर लिया, उस टाइम उतना वो ध्यान नहीं देते हैं, आपसे जस्ट पूछते हैं। अब आपके हैं मान लो फिफ्टी फाइव परसेंट और आपने बता दिया मेरे सिक्सटी परसेंट है, तो उस टाइम वो डॉक्यूमेंट्स चेक नहीं करते हैं। अब होता क्या है, आपका ऑफर लेटर रिलीज़ कर दिया, ज्वाइनिंग लेटर रिलीज़ कर दिया, सारी चीज़ें होंगी। अब होता है background verification, या ऑफर लेटर के बाद अगर background verification इनिशिएट कर दिया या ज्वाइनिंग के बाद में, तो होता क्या, जब भी आप Documents वहाँ पे सबमिट करते हो ना, तो Documents पे तो क्लियरली लिखा होता है कि आपके कितने परसेंट हैं, और वो background verification वाले चेक भी करते हैं ऑनलाइन पोर्टल पे जाके कि हाँ इतने इतने परसेंट आया था और ये डिटेल है उसकी। अब जब वहाँ पे सिक्सटी परसेंट नहीं निकलेंगे और वो कंपनी ने क्राइटेरिया बनाया कि सिक्सटी परसेंट होने चाहिए, नहीं निकलेंगे तो आप हंड्रेड परसेंट रिजेक्ट हो जाओगे, क्योंकि ये सिंगल आप बंदे वहाँ पे नहीं होगे, वो कंपनी का ने अगर मैंडेटरी कर रखा तो वहाँ पे आपका कुछ नहीं हो सकता, वहाँ से आप रिजेक्ट कर दी जाओ। क्योंकि अगर इनकेस वो करते भी हैं ना, तो वो कंपनी पॉलिसी के अगेंस्ट हो जाएगा ना, क्योंकि पॉलिसी तो हर एक कंपनी की होती है। लेकिन अगर एक एमएनसी की बात करो ना, तो अगर पॉलिसी की बात होगी वहाँ पे ना, तो आप चाहे दस साल काम कर लो, पंद्रह साल काम कर लो, बीस साल, पॉलिसी के अगेंस्ट जाओगे कंपनी आपको फायर कर देगी। इसका मतलब ये नहीं कि आप बीस साल से आप उसी कंपनी में हो तो आप यूएसबी से कंपनी का डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हो, कंपनी पॉलिसी के अगेंस्ट है तो आप बीस साल बाद भी कंपनी का डेटा ट्रांसफ़र नहीं कर सकते और ज्वाइनिंग हुई है उस दिन भी आप नहीं कर सकते, क्योंकि वो कंपनी पॉलिसी के अगेंस्ट होता है। और जितने भी काम अगर आप कंपनी पॉलिसी के अगेंस्ट करते हो, कंपनी कोई भी एक्शन आपके ऊपर ले सकती है, आपको फायर कर सकती है या या आपके ऊपर नोटिस भी जारी करवा सकती है। मतलब अगर कंपनी पॉलिसी के अगेंस्ट गए तो वो आपके ऊपर कुछ भी केस करवा सकती है, क्योंकि जब भी आपको ऑफर लेटर, Joining लेटर मिलता है ना, आप उस पर देखना क्लियरली मेंशन होता है वहाँ पे अगर कंपनी पॉलिसी के अगेंस्ट गए तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होगी, कंपनी उसके अगेंस्ट में कुछ भी कर सकती है। तो बचा दोस्त, आज की video में इतना ही बताना था। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here. जय हिंद, जय भारत एंड।